नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Z-Edge Technology में, जहां हम आपको प्रतियोगी परीक्षाओं से जुड़ी महत्वपूर्ण खबरें और अपडेट्स देते हैं। आज हम बात करेंगे चारखंट कर्मचारी चैन आयोग, JSC के CGL 2024 परीक्षा से जुड़ी बड़ी अपडेट के बारे में। खुली होने और सीरियल नंबर में गड़बडी की बात कही गई थी। इस पर जहारखंट कर्मचारी चैन आयोग के अध्यक्ष प्रशांद कुमार ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने इन शिकायतों को पूरी तरह से खारिच कर दिया है। उन्होंने साफ तोर पर कहा है कि JSC CGL परीक्षा का पेपर लीक नहीं हुआ है। परीक्षा की सुरक्षा के लिए कई कड़े इंतजाम किये गए थे जैसे की CCTV निगरानी और प्रशन पत्रों पर कई लेयर की सील लगाई गई थी। अध्यक्ष प्रशांद कुमार के अनुसार पेपर लीक की अफवाहें पूरी तरह से बेबुनियाद हैं। उन्होंने कहा कि इन अफवाहों के बावजूद परीक्षा पारतर्शी ढंग से आयोजित की गई थी। जो लोग इस प्रकार की बातें फैला रहे हैं वो गलत जानकारी दे रहे हैं। परीक्षा में किसी भी प्रकार की गड़बड़ी नहीं हुई है। अब बात करते हैं सबसे अहम मुत्य की JSSC CGL 2024 परीक्षा के रिजल्ट की। प्रशान कुमार ने यह भी बताया कि परीक्षा का रिजल्ट जल्द ही जारी किया जाएगा। आयोग ने आंसर शीट की स्कैनिंग का काम शुरू कर दिया है। और बहुत जल्द आंसर की भी वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि रिजल्ट इस महीने के आखिर तक जारी कर दिया जाएगा। इसलिए उम्मीदवारों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। साथ ही एक और महत्वपूर्ण खबर JSSSE ने जारखंड मैट्रिक्स तरिय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा JMLCCE के लिए एड्मिट कार्ड भी जारी कर दिया है। जो उम्मीदवार इस परीक्षा में शामिल होंगे वो JSSSE की आधिकारिक वेबसाइट jsc.anais.in से अपना एड्मिट कार्ड टाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी JSSSE CGL 2024 परीक्षा से जुड़ी अपडेट। अगर आप इस तरह की और भी जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।